हाई गाईज विफर प्रोसीडिंग विदा इनलीजिस ऑफ दिस कोशन एट में गीव समय इंपॉर्टन इंफॉर्मिशन इस पूरी एक्सेसाइज की जो प्लेलिस का लिंक है वह आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा जहांसा आप इस पूरी एक्सेस अबहुत अच्छे से पूरुप्यर घेखेस सब्सक्रिप्शन आप स्कूर्टन इसने बनाइस लिए घए पूर्टन इसकोशन इसक नमबर फौर्टन टिक ता करेक्ट आंसर इन दा फॉवलोविंग प्रिक्ट कर्यक्ट आंसर इंधा फोलोविंग गोसिंग के है area of sector of angle P means यहाँ पर जो theta आपका वो P है, P in degree of a circle with radius R, R की value क्या है capital R, now we know that area of sector, area of sector, we know that area of sector is equal to theta by 360 into pi R square, अब theta की जगह आजाएगा P upon 360 into pi R square, और small r की जगह आजाएगा capital R square, अब क्या यह option है, यह option आपकी नहीं है लेकिन अगर आप D option में देखो तो 2 आ रहा है यहां पर और नीचे 720 आ रहा है, इसका मतलब अगर मैं numerator को भी 2 से multiply करते हो, denominator को भी 2 से तो क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा आपके में मेच्च कोर्स की बाद है, complete Mathematics कोर्स की जो प्लेइस का लिंक है वह आपको description section में मिल जाएगा, so Bye, take care and have a great day. झाल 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 झाल